Good morning students. I hope you all are fit and fine at your home. Kids, last class में मैम ने लेटर एफ इंट्रोड्यूस किया था और एफ लेटर से रिलेटेड हमने कुछ पिक्चर्स भी देखी थी और लेटर एफ की साउंड भी जानी थी। लेटर एफ की साउंड फ होती है, एफ फ। तो आज की क्लास में किड्स हम लेटर एफ की रिकैप्चुलेशन करेंगे और उससे रिलेटेड कुछ और पिक्चर्स देखेंगे। साथ के साथ हम एक लेटर एफ से रिलेटेड वर्कशीट भी करेंगे। तो आइए किड्स, हम सब मिलकर अपनी एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं। ये देखिए किड्स, यहाँ मैम के पास एक पिक्चर बुक है जहाँ लेटर एफ की बहुत सारी पिक्चर्स हैं। तो आइए हम सब मिलकर पहले इन्हें रीड करते हैं। ये देखिए, ये है कैपिटल एफ और ये है स्मॉल एफ। इसे हम अपर केस एफ भी बोलते हैं और इसे लोअर केस एफ भी बोलते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लेटर एफ को अपनी फर्स्ट फिंगर की हेल्प से ट्रेस करते हैं। Straight line, then horizontal line, then one more line. अब हम लोअर केस एफ को ट्रेस करेंगे। थोड़ा सा कर्व बनाते हुए स्ट्रेट लाइन, देन बीच में एक छोटी लाइन। ये बन गया small F, capital F, small F. और एफ की साउंड क्या होती है? फ, एफ, फ, एफ, फ, फ फिश, फ फ्रॉग, फ फ्लावर, फ फेदर। आइए एक बार फिर से रीड करते हैं। फ फिश, फ फ्रॉग, फ फ्लावर, फ फेदर। किड्स, अब हम एक वर्कशीट करेंगे। ये देखिए, ये है लेटर एफ की वर्कशीट। ये है कैपिटल एफ, ये है स्मॉल एफ। सबसे पहले हम इन पिक्चर्स को रीड करेंगे। एफ फ फेदर, एफ फ फ्लावर, एफ फ फिश, फ fish. Capital F, small F. अब फिंगर से हम कैपिटल एफ बनाएंगे। Straight line, then horizontal line, then one more horizontal line. अब स्मॉल एफ बनाएंगे। कर्व बनाते हुए straight line, then horizontal line. ये बन गया स्मॉल एफ।
अब हम लेटर एफ़ में सर्कल्स पेस्ट करेंगे। ये देखिए, यहाँ मैम ने ग्रीन कलर के और ब्लू कलर के सर्कल्स कलर पेपर की हेल्प से कट करके रखे हैं। पेरेंट्स, आप भी इसी तरह से सर्कल्स कट करके बच्चों को देंगे। और मेरे पास यहाँ क्रेयॉन्स कलर है। इन कलर की हेल्प से हम इन सभी लेटर एफ़ की पिक्चर्स में कलर करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम सर्कल्स पेस्ट करते हैं। सबसे पहले हम फेविकॉल के डॉट्स लगाएँगे इस तरह से, और इन डॉट्स पर हम ब्लू कलर का पेपर पेस्ट करेंगे। कैपिटल एफ़ में हम ब्लू कलर के सर्कल्स पेस्ट करेंगे इस तरह से। ये देख रहे हैं। और पेस्ट करते टाइम डायरेक्शंस का ध्यान रखेंगे। सबसे पहले हमें स्ट्रेट लाइन में पेस्ट करना है, उसके बाद हमें हॉरिजॉन्टल लाइन में पेस्ट करना है इस तरह से। ये देखिए, ये मैंने कैपिटल एफ़ में ब्लू कलर का पेपर पेस्ट कर दिया है। अब हम स्मॉल एफ में फेविकॉल लगाएँगे। ये देखिए, इस तरह से हमने ये फेविकॉल के डॉट्स लगा लिए हैं। अब हम इसमें ये ग्रीन कलर के पेपर पेस्ट करेंगे। वन बाय वन सभी डॉट्स पर हम पेपर पेस्ट करेंगे इस तरह से। ये देखिए, हमने स्मॉल एफ में भी पेपर पेस्ट कर लिया है। अब हम क्रेयॉन्स की हेल्प से इन सभी पिक्चर्स में कलर करेंगे। सबसे पहले हम फेदर में कलर करेंगे। ये हम ग्रे कलर लेंगे और फेदर में इस तरह से कलर करेंगे। और कलर करते टाइम बिल्कुल ध्यान से कलर करेंगे ताकि कलर बिल्कुल भी बाहर ना आए। ये देखिए, ये मैंने फेदर में कलर कर दिया है। अब हम फ्लावर में कलर करेंगे। फ्लावर सभी कलर्स के होते हैं, तो मैं यहाँ फ्लावर में येलो कलर करने वाली हूँ। इस तरह से मैं येलो कलर करूँगी। ये देखिए, ये मैंने येलो कलर कंप्लीट कर लिया है। अब मैं इसकी लीव्स में कलर करूंगी। तो किड्स, आप बताइए लीव्स कौन से कलर की होती है? वेरी नाइस, ग्रीन कलर की। तो मैं यहाँ ये ग्रीन कलर लूंगी और लीव्स में ग्रीन कलर करूंगी इस तरह से। ये देखिए, ये मैंने लीव्स में भी ग्रीन कलर कर दिया है। अब हम फिश में कलर करेंगे। फिश भी सभी कलर्स की होती हैं, तो मैं यहाँ पिंक कलर की फिश बनाने वाली हूँ।
ये देखिए, मैंने यहाँ पिंक कलर फ़िश में करना स्टार्ट कर दिया है और मैं बिल्कुल स्लोली स्लोली कलर कर रही हूँ ताकि कलर बिल्कुल भी बाहर ना निकले। ये देखिए, ये मेरी फ़िश में कलर हो गया है। अब मैं इसके ये जो पंख हैं, इनमें भी मैं कलर करूँगी। यहाँ मैं ऑरेंज कलर करने वाली हूँ। ये देखिए, ये मैंने ऑरेंज कलर कर लिया है। अब यहाँ भी करूँगी मैं कलर, यहाँ, और इसकी ये टेल है, इसमें भी मैंने ये कलर कर दिया। ये देखिए, और अब मैं ये फ़िश का जो माउथ है उसमें मैं रेड कलर कर दूँगी। तो इस तरह से ये देखिए किड्स, मैंने फ़िश में भी कलर कर लिया है। अब मैं कोई भी अपना एक वन फेवरेट कलर लूँगी और उसकी हेल्प से मैं लेटर एफ़ को भी सर्कल करूँगी। यहाँ देखिए लेटर एफ़ कहाँ है, ये रहा, तो मैं इसे सर्कल कर देती हूँ। यहाँ बताइए, यहाँ लेटर एफ़ है? यस, ये रहा, इसे मैंने सर्कल कर दिया। और यहाँ है तो इसे भी मैंने सर्कल कर दिया। तो किड्स, देखा आपने, मैम ने ये वर्कशीट कितनी ब्यूटीफुली की है। आपको भी इसी तरह से ये वर्कशीट करनी है। इसके लिए पेरेंट्स आप ये वर्कशीट हाथ से ड्रॉ कर सकते हैं या फिर आप इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। और वर्कशीट करने के बाद इसकी पिक्चर ग्रुप पर शेयर करनी है। नेक्स्ट टाइम हम न्यू अल्फ़ाबेट के साथ मिलेंगे। Till then bye bye.